नमजकार दोस्तों कॉंपटिशन कम्लिटी के मुबाइल कोस में आपका स्वागत है और भारती अर्थव्यास्ता विश्चे लेकर मैं हूँ आपके साथ अगार्सी बारती अर्थव्यास्ता विश्व पर हम राजकोशी निती पर हम जीएसटी पर चर्चा कर रहे थे हमने पि इस भाग पर हम चर्चा करने वाले हैं GST के संविधानिक मुद्दे पर, संविधानिक पक्ष पर. संविधानिक पक्ष क्यों ऍथा हमेरे? देखे, जब GST देश में आया, तो GST किसी एक साधारन कानून के आधार पर नहीं आया. GST को देश में लागू करने के लिए संविधान में शंशोधन करना पड़ा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 101 शंशोधन करके संविधान में GST को जोड़ा गया अब बात ये आती है कि संबिधान में शंशोधन करने की आवशक्ता ही क्यों पड़ी इस GST को लाने के लिए तो जरा इसके प्रिष्टबूमी पर बात करते हैं GST के पूर्व कहानी कैसे थी कहानी ऐसे थी कि मैनुफेक्चरिंग पर या वस्तू के उतपादन पर केंदर सरकार के पास शक्ती थी कर लगाने का वस्तूओं के बिकरी पर राज्य सरकारों के पास थी शक्ती कर लगाने का और ये सारी शक्तियां कैसी थी तो ये सारी शक्तियां संबिधान में नहीं थी अंतर राजी वैपार पर केंदर के पास कर लगाने का अधिकार था परन्तु इसके पैसे किस्प के पास जाते थे तो निर्यात तक राज्य के पास वो राजय जिस जो वस्तु का उत्पादन करते थे या फिर निर्याद करते थे ये GST के पहले की कहानी थी और ये सारी जो शक्तियां केंदर राजय के पास में ये विभाजित थी, ये कहाँ पर लिखी हुई थी, तो ये देश की संभिधान पर अनुच्छेदों पर इसका उलेक किया गया था, तेर है, अब GST जब आ रहा था, तो GST की रूप रेखा कैसे बनने वाली थी, GST one nation, one tax, और one market पर बेस था, one tax, one market पर बेस था, अर्थात, सभी राज्यों पर जो कर की दर होगी, वो समान होगी, तो अलग अलग राज्य, जो अलग अलग कर की दर लगाते थे, अपने अपने शक्तियों का इस्तमाल करते हुए, ये शक्तियां अब छिनने वाली थी, तो एक प्रकार से आप ये समझ सकत हैं कि समविधान पर क्योंकि ये शक्तियां दी गई थी, अब इन शक्तियों को जब आप खीचने वाले हैं, इन शक्तियों को जब आप हटाने वाले हैं, तो समविधान में भी कुछ अंतर करना पड़ेगा, और उसी अंतर को हम क्या कहते हैं, समविधान में किया अमेंडम या पिर शंशोधन क्लियर है अब यह किस प्रकार का संविधान में शंशोधन हुआ तो जब संविधान में शंशोधन किया जाएगा तो पार्लेमेंट के टोटल मेंबर्शिप का पचास प्रतिशत से ज़्यादा होना चाहिए इसके पक्ष में मत और वो जो मत होगा वो जितने लोग प्रेजेंट है और वोट कर रहे हैं उनके दो तिहाई से अधिक होना चाहिए और साथ ही साथ पचास प्रतिशत से ज़्यादा राज्यों की भी मंजूरी चाहिए क्लियर है अब इस प्रकार का संविधान में शंशोदन क्यों किया गया अरधात राज्यों की मंजूरी क्यों ली गई इसके पीछे आधार है भारत का बेसिक स्ट्रक्चर या फिर फेडरल सिस्टम ऑफ कॉंस्टिटूशन या फिर भारत का संगवाद संगवाद क्या होता है तो जब आप फेडरलिजम पर बात करें इसे आपने पॉलिटी पर बखुबी पढ़ा होगा फेडरलिजम तो फेडरलिजम टोटली बेस्ट है किस पे डिविजन ऑफ पावर अरधात शक्तियों का विभाजन अरधात कोई एक सूची होगी सेंटरलिस्ट केंदर की सूची जिस पर केंदर का अधिकार होगा शक्ति होगी कोई एक ऐसी सूची होगी जिसमें राज्य सरकारों की शक्ति होगी और ये शक्तियों का जो बटवारा है यही बटवारा जो है फेडरलिजम का अधार बनता है उसका नियू बनता है अगर आपको फेडरल इस्ट्रक्चर समझना है तो आप United States of America के सिस्टम को समझ सकते हैं वो सही माइनों पर क्या है फेडरल इस्ट्रक्चर है लेकिन अमेरिका के फेडरल इस्ट्रक्चर और भारत के फेडरल इस्ट्रक्चर पर एक बहुत ही basic difference है basic difference क्या है कि जब हम अमेरिका के federal structure पर बात करते हैं तब हम क्या पाते हैं कि वहाँ पर केंदर और राज्युक ने आपस में ये decide किया कि हम दोनों मिलकर एक राष्टर बनाएंगे और ये जो शक्तियों का विभाजन किया गया एक प्रकार का agreement था लेकिन जब भारत के federal structure पर आप बात करते हैं तो ये agreement नहीं था ये जब सम्विधान बनाया गया उस समय देश की परिस्तितियों के अधार पर ये माना गया कि हमें अर्धात अलग-अलग राज्यों को एक cooperation के साथ में एक साहकारिता के साथ में आगे बढ़ना होगा सबका साथ सबका विकास जैसी अवधाना यहाँ पर लागू की गई और इसलिए राज्य भी अपने हितों की रक्षा कर सके इसलिए उन्हें कुछ शक्तियां दी गई उन्हें कुछ शक्तियां अब responsibility दी गई शक्ति दी गई लेकिन यह शक्ति कहां से आएगी तो शक्ति आएगी financial power वित्ती ताकत से जब किसी राज्य के पास में यह responsibility है कि वह अपने राज्य के जो निवासी है उनके हितों की रक्षा करेगी तो उनके पास में यह संसादन होने चाहिए जिसके माध्यम से यह रक्षा करेंगी उनको सेवाएं पहुँचाएंगी और यह जो संसादन है यह संसादन एक प्रकार का क्या है रुपया, पैसा और यह पैसा कैसे आएगा तो यह राज्य सरकारों के पास में शक्ती होना चाहिए कि अपनी आय अर्जित करें और फिर क्या करें यह उसी पैसे का इस्तमाल करके इन निवासियों के हितों की रक्षा करें चीक है, तो अगर रैस्पोंसिलिटी दी गई तो उसी लिए शक्ती भी दी गई और शक्ती से मेरा अभी प्राय यहां पर फैनेशियल पावर से लेकिन जब जीएस्टी आया तो जीएस्टी की मूल अवधार्णा ही यह कहती थी कि राज्यों के पास में अपने स्वयम के कर निर्धारित करने का अधिकार अब नहीं रहेगा, एक प्रकार से रेस्पॉंसिलिटी तो रहेगी लेकिन जब शक्ती की बात कर रहे हैं तो शक्ती आने रहेगी तो बिना शक्तियों की रेस्पॉंसिलिटी कैसे हो पाई इसी तरज पर कई राज्य सरकारे यह विरोध करने लगी कि जीएस्टी जिस प्रकार से देश में लागू किया जा रहा है यह भारत के संगवाद पर हमला है अब यह पूरी की पूरी जो कहानी आने वाली है अब जो आप विडियो देखेंगे जो आप सुनेंगे यह इसी स्टेट्मेंट पर आदारित होगा कि जीएस्टी फेडरिलिजम के लिए थ्रेट है, खत्रा है या फिर कौपरेटिव फेडरिलिजम या सहिकारी संगवाद का एक बहतर उधारन अब जाहिर सी बात है कि यहाँ पर राज्यों की जब शक्तियां चिनी जाएगी या फिर संविधान में कोई ऐसा शंशोधन किया जाएगा जिसमें संगवाद पर कुछ प्रभाव पढ़ने वाला है तो उसमें राज्यों की मंजूरी अवश्यक होती है इसलिए 50% से अधिक राज्यों की मंजूरी भी चाहिए थी GST को लागू करने के लिए ठीक है तो चलिए अब एक प्रकार का प्रश्ण दिमाग में डालते हैं अभी तक के दिये गए इस पूरे जानकारी के अधार पर हम ये समझ पा रहे होंगे कि बात तो सहीं लेकर हम इस बात का पुष्टी करण करेंगे कि GST भारती संगवाद पर हमला नहीं अपी तो GST सैकारी संगवाद का एक उधारन है तो अब पूरा का पूरा जो मामला बैठने वाला है वो ये है कि GST भारती संगवाद के लिए हमला नहीं बलकि क्या है साहिकारी संगवात का एक उधारन है अब ये आप कैसे प्रूफ कर पाएंगे चलिए तो इसको अब प्रूफ करने की कहानी शुरू करते हैं सबसे पहले संभिधान में जब शंशोधन किया गया तो अनुचेद 279 में GST परिशद का यहां पर बात काल से प्रूफ करने वाले हैं तो चलिए जीएसटी परिशद है क्या तो देखे बस्तु एवं सेवाकर से संबंदीत मुद्धों पर केंद्र और राजец सरकारों को सिफारिश करने के लिए एक संवेधानिक नीकाय का प्रावधान किया गया GST परिशद एक संवेधानिक न काई है किसलिए है यह तो वस्तु एवं सेवा कर्षिस संबंदित मुद्दों पर केंदर और राज्य सरकारों को सीफारिश दने के लिए अर्थाद प्लांइं नहीं है क्योंकि प्लानिंग कमिशन भी कुछ इसी प्रकार का कारई करती थी शीफारिश करती थि लेकिन वह सम्विधानी के दरजा दे देते हैं तो सम्विधानी के दरजा होने के आधार पर आप ये मान सकते हैं कि उसके पास एक अलग प्रकार की विश्षच्टा हो जाती है मह तो बढ़ जाता है क्योंकि सम्विधान में जूडने के बाद अब इसमें कोई भी फेर बदल अगर किया जाएगा तो संविधान में शंचोदन लगेगा और हर बार आपको परलिमेंट या फिर सदस्यों की जवरत पड़ेगी तो सबसे पहले तो GST परिशत को संविधानी के दरजा दिया जाना ही ये बात को प्रूफ करता है ये इस बात पर भार डालता है कि हमने इस प्रकार की संस्ता जो केंद्र और राज्य सरकारों को सिफारिश जेगी उसे संविधानी दरजा दिया क्लियर है आगे बढ़ते हैं अब इसके जो सदस्य हैं उन सदस्यों पर बात करते हैं सदस्य कौन होगे तो सभी 28 राज्यों एवं तीन संग शाषित राज्यों के बित मंद्री या राज्य सरकार द्वारा निर्वाचित कोई अन्यवर मंद्री या कुल मिलाकर 31 सदस्य होंगे कितने सदस्य होंगे 31 और ये सदस्य कहां के हैं तो केंदर सरकार के भी है और राज्य सरकारों के भी है अरधात एक ऐसी संस्था जो GST के मुद्दों पर सिफारिश करने वाली है उस संस्था पर उस निकायब पर जो सदस्य है वो राज्य सरकार के भी है और केंदर सरकार के भ क्योंकि आपने यहां पर 28 राज्यों के हर एक बीत मंदरी या फिर राज्य सरकार दौरा निर्वाचित कोई एक विक्ति की बात कर रहें अलगी और उससे संबंदित कोई भी बात करेंगे अर्थात केंदर और राज्य के सदस अगर मिल कर काम कर रहें तो ये हमला नहीं बलकि क्या है को आपरेशन है सेंटर और स्टेट के बीच में आगे बढ़ते हैं जीएस्टी परिशत की अध्यक्षता केंद्र वित्यमंद्री करेंगे या एक संगी निकाय की रूप में माना जाएगा इसे और केंद्र और राज्य दोनों को उचित प्रतिनिधित्व मिलता है चलिए आगे बढ़ते हैं और इसी तरज पर आगे इसी स्टेट्मेंट को और फुल्फिल करते हैं अब बतदान प्रणाली की बात करते हैं 28 सदस्य हैं तो जरूर लेकिन अगर जीस्टी संगबाद पर हमला होता तो इन 75 प्रतिशत अर्थात कुल सदस्यों के जब 3-4 मत एक ही होंगे तब कोई भी निर्णे लिया जाएगा तीन चौथाई तो किसी भी निर्णे लेने के लिए बहुमत में जब 75 परसेंट चाहिए और 75 परसेंट अर्थात जो क्राज सरकार के सदस्य हैं उन सदस्यों की यहां पर भूमी का जादा बढ़ती है फेडरलिजम इस्ट्रक्चर पर बहुमत की इतनी बड़ी संख्या होती है भारत के किसी और चेत्र या संविधान में कहीं पर भी आप तीन चौथाई बहुमत जैसी कोई भी यहां पर विकल्प नहीं देखते यह तीन चौथाई बहुमत आपको अमेरिका पर दिखेगा जो की एक आइडियल फेडरल कंट्री है वो भी प्रेसिडेंट के इंपीश्मेंट के समय पर और इस समय तीन चौथाई बहुमत इस बात को भार देता है कि कोई भी परिवर्तन अगर करना होगा तो उसमें राज्य सरकारों की महतुपून भ उनकी बात वहाँ पर जब उनके इंडरेस्ट वहाँ पर फुल्फिल हो रहे होगे अगे बढ़ते हैं भारी बहुमत का सिधानत है केंद्र सरकार का मान एक तीहाई वोट है सभी राज्य सरकारों का एक साथ मिलकर दो तीहाई वोट मना जाता है अर्थात वोटिंग पावर भी क्या है केंद्र सरकार के पास कम है लेकिन राज्य सरकारों के पास दो तीहाई वोटिंग पावर है एक परसन एक मतलब राज्य सरकारों का वोट एक माना जाएगा केंद्र का एक माना जाएगा ऐसा भी नहीं है वोटिंग पावर भी कहां ज़्यादा दी गई है राज् करते हैं अब GST परिशद के कारी क्या है एक और चीज़ आप याद कर लें कारी से पहले कि जो कोरम चाहिए कोरम का अर्थात क्या है कि कि किसी भी जो परिशद होंगे उनकी कारी को शुरू को खोने के लिए भी एक मिनिमम नंबर ओफ मेंबर्स चाहिए उधे क्या कहता है कोर क्या है सिर्फ चर्चा शुरू हो और ये GST परिशद में 50 परिशद का कोरम चाहिए क्लियर है समाने तोर पर हम ये कोरम 10% 20% देखते हैं लेकिन GST पर इसी संगवाद को बचाय रखने के लिए सारे सिस्टम को रिजिड बनाया गिया है कठोर बनाया गिया है ताकि संगवा कि जो मुल अवधारना है वो भी बची रही जी एस्टी के कारे पर अगर हम बात करें तो जी एस्टी परिशद का कारे निम्न लिखित विश्यों पर केंदर और राज्य सरकारों को सिफारिश करना है अब वो निम्न विश्य कौन-कौन से है तो पहला केंदर सरकार और और क्या सिफारिश करेंगे ऐसी वस्तू के बारे में शिफारिश करेंगे जिने GST के अधिन या उसे छूट प्रदान की जा सके और क्या सिफारिश करेंगे एक आदर से GST कानून बनाने के लिए इजियस्ती के बटवारे के लिए, आपूर्थी के लिए, सीमा रेखा जिसके नीचे वस्तू और सेवा के टरन ओवर को GST से शूट प्रदान की जाए अर्थाद एक limit के बाद एक minimum limit होगी threshold limit होगी उसके नीचे के turnover के अधार पर GST उन्हें पे नहीं करना होगा ये भी decide कौन करेगा तो GST परिशद सिफारिश करेगी एक प्रकार का क्या है ये decide ही कर रही है वह दिनांग जब से कच्चा तेल, high speed diesel, motor spirit, अर्थाद petroleum पदार्थ और जो हमारा natural gas होता है वो दिनांग decide करेंगे जिस दिनांग से इन्हें भी GST के अंदर समाहित कर दिया जाए तो एक प्रकार से अब समझ रहे होंगे कि GST परिशद GST से संबंदित हर प्रमुख निर्णे या फिर हर निर्णे लेने के लिए उत्तरदाई है और इस प्रकार से GST से संबंदित जो भी निर्णे लिए जाएंगे वो राज्य सरकारों के अधिक भागीदारी के अधार पर ही लिए जाएंगे तो फिर ये हमला कैसे हुआ ये तो सैकारी संबंद का उधारन ही पस्तूत किया जा रहा है GST के माध्यम से ही आगे बढ़ते है और किन विश्यों पर बात की जाएगी किसी भी प्राकृतिक आबदा या विबदा के दोरान अतिरिक्त संसादन इकठा करने है तू किसी विशेश अवदीक ले कोई विशेश दर या दरे क्लियर है हो सकता है कि अभी ये जो पेंडेमिक कोविड-19 चल रहा है उसके लिए भी कुछ ऐसे कारे किये जाए उत्तरपुर्वी एबा परवती राज्यों जैसे अरुनाचल पदेश असम मनीपूर मिघाले मिदोरम नागालें ट्रिपूरा सिक्किम जम्मू कश्मीर हिमा लाचल पदेश उत्राखंड के संबंद में विशेश प्रावधान लाया जाए जैसे अगर थ्रेशोल्ड लिमिट की हम बात करें तो थ्रेशोल्ड लिमिट नॉर्थ इस्ट स्टेट में अलग बनाए गए है क्लियर है चलिए जीस्टी परिशद द्वारा या था निर्णे एवं जीस्टी से संबंदित कोई अन्य मामला जिस पर परिशद निर्णे ले सकती है अन्तिम लाइन क्या बताता है कि कोई भी मामला होगा जीस्टी से संबंदित जीस्टी परिशद निर्णे ले सकती है क्लियर है और ये भी सुझाओ दे सकती है कि इस मामले पर निर्णे लेने का अधिकार भी किस पे पास है जीस्टी परिशद के पास है तो जीस्टी से संबंदित सारे निरने कौन करने वाला है जीस्टी परिशद इसमें सदस से कौन है राज्य के जादा है वोटिंग पावर किसके पास है राज्यों के पास जादा है बहुमत कैसा है तीन परिशद का कि GST परिशद भारती संगबाद को बचाय रखने के लिए एक संवेधानिक निकाय है और इस प्रकास से GST की जो पूरी प्रनाली है यह संगबाद पर हमला नहीं बलकि कोपरेटिव फेडरलिजम का एक्जामपल है तो इस प्रकास से आप यह उत्तर लिख सकते है चलिए आगे बढ़ते हैं और आप बात करते हैं GST के अंदर कौन से कर शामिल है और कौन से कर शामिल नहीं है तो केंद्र और राज्य सरकारों के सभी आप प्रत्यक्ष करों को संभिलित कर दिया गया है कुछ को छोड़ कर GST के अंदर ठीक है लेकिन कुछ को छोड़ कर तो हम सिर्फ उस पर बात करेंगे जिने जिने GST के अंदर संभिलित नहीं किया गया है तो सबसे पहले हम केंद्र सरकार के करोपर बात करते हैं तो केंद्र सरकार के पास सबसे पहले जो अधिकार बनता है वह है सीमा शुल्क या फिर कस्टम ड्यूटी लगाने का आयात निर्यात पर तो इसे ना तो पूर्ण रूप से GST के बाहर रखा गया है ना तो पूर्ण रूप से GST के अंदर रखा गया है इसमें टेक्निकालिटी काफी सारी बनाई गई है लेकिन जब हम GST कुछ हिस्सों पर बात करें जिसमें सीमा शुल्क को अंदर नहीं रखा गया है तो इसके पीछे तरक क्या है घरलू उत्पाद्गों को बचाना जब हम GST या फिर एक अच्छे कर वेवस्ता के गुंड देख रहे थे तब हमने क्या कहा था कि कर कैसा होना चाहिए फ्लेक्सिबल होना चाहिए लचीला होना चाहिए परिस्तियों के अधार पर कर्मे परिवर्तन किया जाना संभा होना चाहिए अब एक बात बदाईए कि जैसे कि हमने दिवाली का उधारन लिया था उस समय बर अब ऐसी कुछ परिस्तिती आ जाए और तुरंत कुछ बदलाव करना है इस इंपोर्ट ड्यूटी को बढ़ाना है चाहिना से कोई प्रड़क्ट आ रहा है इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा कर इस इंपोर्ट को रोकना है तो अब इसके लिए कोरम बैठेगी 75% बहुमत लगेगा तो हो सकता है कि जितने दिनों पर ये GST कॉंसिल की बैठक हो तब तक ये सारी समिकरण खराब हो जाएं और घरलू उत्पादक नुकसान में चले जाएं तो इस फ्लेक्सिविलिटी को बनाये रखने के लिए घरलू उत्पादकों की सुरक्षा के लिए सिमा शुलकों कुद हत्तर GST के अंदर समिलित नहीं किया गया है के अंदर सरकार के पास अधिकार है अधिकार था कि वह बस्तों के विनिर्मान पर या उत्पादन पर उत्पाद शुलक लगाए और इस प्रकार से सभी क्या हो उत्पाद शुलक या हो चुका है GST के अंदर समाहित हो गया है बस कुछ उत्पादों पर GST नहीं लगता पुरानी इस्थिती ही चली आ रही है सबसे पहले बात करते हैं पेट्रोलियम की और इसके उधारन पर भी आप सहिकारी संगबात को समझ सकते है पेट्रोलियम पर अगर आप बात करें तो एक प्रकार का ये प्राकृतिक संसादन है और इस प्राकृतिक संसादनों के दोहन से वो राज्य सरकार जिनके पास ये प्राकृतिक संसादन है वो अच्छी खासी इंकम जनेरेट कर पा रही है अब अगर पेट्रोलियम पदार्थ पर भी राज्य सरकारों की शक्ती को खीच लिया जाएगा कर लगाने का तो इन प्राकरतिक संसाधनों का उस राज्य में होने का ख्यालाब तो इस गारण से कई राज्य जिनके पास ये प्राकरतिक संसाधन थे पेट्रोलियम धा, उन्होंने इसकी मांग की कि GST के अंदर इस उत्पाश शुलक को पेट्रोलियम पर लगने वाले उत्पाश शुलक को नहीं रखना चाहिए इससे हमारी आयप पर बहुत जादा नाकरात्मक प्रभाव पड़ेगा तो इसके लिए क्या किया गया कि एक नियत मतलब कुछ दिन के लिए टाल दिया गया पेट्रोलियम को GST के अंदर सम्मिलेद नहीं किया गया फिर उसके बाद तंबाकू पदार्त और अलको हॉल जो कंजप्शन के लिए अलको हॉल यूज होता है मादक पदार्तों के लिए इसे भी इसमें भी जो उत्पाश चुलक लगता था वही सिती बनी हुई है अर्थाद इसे भी GST के अंदर शामिल नहीं किया गया है इसके पीछे तर्क क्या तो एक अच्छे कर विवस्ता के क्या गुण होने चाहिए उसमें हमने दक्षता की बात की थी एफिशेंसे की कि एक टेक्स सिस्टम ऐसा होना चाहिए जिससे एक सरकार को आए भी अधिक मिले और ऐसे नकरात्मक पदार तो जो समाज के लिए हानिकारक है इनके उत्पादन पर भी कमी आए तो अगर GST के अंदर इन्हें शामिल कर दिया जाए तो जादा से जादा इसमें 28% का टेक्स आप लगाएंगे क्योंकि टेक्स लेब 28% तक है लेकिन इनमें कर की दर और बढ़ाया जाने की ज़वरत है तो इसलिए इसे GST से बाहर रखना चाहिए और इस पे अधिक से अधिक कर लगाए सरकार ताकि इसकी उत्पादन भी कम हो और सरकार की आय भी बढ़े साथी साथ अधिक से अधिक कर लगाने के साथ उपकर भी लगाए सेस भी लगाए जिससे हम वो कमाई करके राज्यों की शती बूर्टी करें तो इन प्रोड़क्ट पर कमपनसेशन फंड के लिए कमपनसेशन सेस भी लगाया जाता है और उसके बाद सभी अपरत्यक्षकर के अंदर सरकार के जीस्टी के अंदर सम्मिलित कर दिये गए क्लियर है आगे बढ़ते हैं और राज्य सरकारों के करो पर बात करते हैं राज्य सरकार के पास विद्यूत के ट्रांस्मिशन पर टेक्स लगाने का अधिकार होता है इसे जीस्टी के अंदर नहीं लाया गया तरक वही जो पेट्रोलियम के लिए था जो राज्य विद्यूत का उत्पादन करते हैं निर्यात करते हैं उनकी अच्छी खासी कमाई होती है और ये निर्यात ये तभी कर पाते हैं जब उनके पास विद्यूत उत्पादन के लिए परियाब्त प्राकृतिक संसादन उपलब्ध हो और अपने प्राकृतिक संसादनों के आधार पर इस्तिमाल से ये विद्यूत का उत्पादन करके अच्छी कमाई जनरेट करते हैं और अगर इसे GST के अंदर शामिल कर लिया जाता तो उनकी भी कमाई नहीं होती इसलिए इसे भी GST के अंदर समिलित नहीं किया गया दूसरा बात राज्य सरकारों के पास अधिकार है किसी भी वस्तु सेवाओं के बिकरी पर सेल्स टेक्स लगाने का और इसे पेट्रोलियम पर नहीं लगाए जाता पेट्रोलियम पूरा का पूरा बाहर है जो इसमें सेनवेट पहले लगाये जाती थी केंदर सरकार के द्वार वो सेनवेट लग रहा है और जो राज्य सरकार स्टेट लगाती थी वही स्टेट लग रहा है अर्थाद जीस्टी की पूर्व की इस्थिती इस पेट्रोलियम पदार्थ पर बनी हुई है और उत्पास शुल्क लगाने का अधिकार होता था मादक पदार्थों पर लिकर प अभी तो आप sanitizer बहुत ही जादा इस्तमाल करी रहे होंगे यह सारे GST के अंदर है लेकिन जो मादक पदार्थ के लिए alcohol इस्तमाल होता है उसे GST के बाहर रखा गया है क्योंकि यह भी एक प्रकार का demerits goods है समाच के लिए हानिकाराख है और इसे भी GST के बाहर रखना चाहिए अब एक प्रमुक मुद्दे पर हम बात करते हैं और यह मुद्दा क्या है compensation या फिर शतीपूर्थी अभी यह मुद्दा काफी news पर है तो चलिए बात करते हैं कि यह है क्या देखिए जब GST लाया गया तो GST की वज़ा से राज्य सरकारों के पास जो कर उगाही की शक्ति इन शक्तियों को खतम कर दिया गया अब जैसा कि आपने देखा कि भई माराश्ट और जारकंड का अमने एक्जामपल देखा था माराश्ट 10% टेक्स लगाता था और जारकंड 20% टेक्स लगाते थी अब दोनों को एक ही टेक्स लगाना पड़ेगा मान लिजी 18 पर से अब इससे हुआ क्या कि जब राज्य सरकारों के पास करकी दर निर्धारित करने की शक्ति छीन ले गई और GST ये वोला कि सभी बस्तूओं पर जो कर लगेगा वो पूरे देश में एक ही लगेगा तो राज्य सरकारों के पास एक चिंता आ गई और वह आ गई revenue neutral rate की revenue neutral rate इसका क्या मतलब है इनका ये मतलब है कि राज्य सरकारें ये कहीं कि अगर करकी दर सभी पूरे देश में एक ही होगा और हम अपने हिसाब से decide नहीं कर सकते तो जो GST की rate होगी वो इस प्रकार से रखिएगा कि जो revenue हमारा हुआ करता था वो neutral रहे GST की rate के अधार पर हमारा revenue गिरना नहीं चाहिए मान लेते हैं कि मैं 20% tax लगाता हूँ महराश रहा है और GST आने से ये क्या हो जाएगा 12% पर इस वस्तू पर चलाएगा तो मेरे पास जो 8% का जो extra income होता था वो कैसे होगा तो इस प्रकार से ये चिंता व्याप्त हुई कि भई GST तो चलो लेकर आ जाएंगे लेकिन revenue नहीं गिरना चाहिए राजजी सरकारों की जो आये हो रही थी वो नहीं गिरनी चाहिए और इसलिए revenue neutral rate क्या होगा इस पर चर्चा होने लगी कि भई एक ऐसा rate रहे कि हमारी revenue गिरे मत तो इसके लिए क्या बात हुई इसके लिए इसके साथ ही साथ बढ़ेगी और जब आपकी GST बढ़ेगी तो जाहिड सी बात है कि आपकी भी income यहाँ पर revenue जो होगी वो बढ़ते जाएगी लेकिन अगर ये अलपकालिक समय पर नहीं हुआ तो आगामी पांच वर्षों तक आपकी revenue में जो भी कमी आएगी उस revenue की कमी को पून किया जाएगा या फिर compensate किया जाएगा या फिर आपकी छती पूर्ती को आपकी छती कोई पूर्ती की जाएगी तो इसलिए आप चिंतित मत हुए आप GST को लागू करने के लिए अपनी समयती दीजे और ये छती पूर्ती आपको की जाएगी छती पूर्ती कैसे की ज लगाया जाएगा ठीक है उपकर का अभी कुराय क्या है कि कर की दर पर ही कर लगाया जाता है कर पर ही कर लगाया जाता है और ये कर पर कर या सेस उपकर क्यों लगाया जाता है किसी विशेश उद्देश की पूर्ण करने के लिए जब एजूकेशन सेस के माद्यम से सरकार आय अर्जित करेगी तो उसका इस्तमाल education के लिए किया जाएगा जब स्वच्च भारत mission says लगाया जाएगा तो उससे जो आय मिलेगी उसका इस्तमाल स्वच्च भारत के लिए किया जाएगा तो इस ब्रगार से ऐसे demerits goods पर compensation सेस या छती पूर्ती उपकर लगाया जाएगा और इस सेस के माध्यम से जो भी आयर जीत होगी उसका इस्तमाल केंद्र सरकार इन राज्य सरकारों की छती पूर्ती करने के लिए करेंगी ये बाद decide हुई पास सालों के लिए 2017 से 2022 तकी कानी लेकिन अभी वरतमान में क्या मुद्दा बन चुका है मुद्दा ये बन चुका है कि केंद्र सरकार ऐसा करने के लिए सक्षम नहीं है ऐसा केंद्र सरकार का कहा जा रहा है तो चलिए बात करते हैं इस मुवाज़े पर compensation पर GST मुवाज़ा इन सारे चीज़ को पढ़ते है GST लागू होने के बाद अधिकांश करो के रूप में राज्यों के पास बहुत सीमित कर अधिकार रह गए है क्योंकि पेट्रोलियम शराब और स्टाम ड्यूटी पर रोक लगा दी गई थी जिनने GST के अंदर गरद शामिल किया गया था तो इन उत्पादों के माद्यम से राज्य सरकार आय अरजित अभी भी कर रही पर सीमित ले के GST अधिनियम 2017 के अंतरगत राज्यों को पाँच वर्ष 2017 से 2022 की अवधी के लिए GST के कारियानवन के कारण हुए राज्यस्व के नुकसान ध्यान दीजेगा राज्यस्व के नुकसान की भरपाई की गारंटी दी गई है किसके द्वारा तो GST अधिनियम 2017 के अधारा compensation to states मुआज़े की गढ़ना कैसी होगी तो राज्यों के वर्तमान GST राज्यस्व और 2015-16 के अधार वर्ष को मानकर 14 प्रतिशत की वार्षिक विद्धिदर के आकलन के बाद संरक्षित राज्यस्व के बीच के अंतर को भरतपाई माना जाएगा अर्थात जो भी आए हो रही है और 2015-16 में अर्थात GST के पहले जो हुआ करता था तो जो 2015-16 में होता था और जो भी वर्तमान में हो रहा है इन दोनों के गैप जो बन रहे है उसकी शती पूर्ती की जाएगी ये मानकर कि वार्षिक विद्धिदर GST की 14 प्रतिशत बन रही और अब 2020 में 110 रुपे मिल रहे है तो आप ये कहेंगे कि सर ये जादा है छती पूर्ती नहीं होगी लेकिन कैलकुलेट किया जाएगा कि अगर 14 प्रतिशत की विद्धिदर हुई होती GSTP बढ़ी होती तब कितना इंकम होता तब इतना इंकम होता 150 तो इने 40 रुपे की छत कि क्यों करेंगे ये मुवदा तो जो मैंने आपको समझाया वही है क्या है कि वी निर्माण छेत्र कर संगरांट से वन्चित रह जाएंगे क्यों इसलिए क्योंकि उत्पादन के इस्थान पर कर नहीं लगाया जाएगा जिसका अर्थ यह भी है कि वी निर्माण छेत्र कर स संग्राइन से वंचित रह जाएंगे और यही कारण है कि कई राज्यों ने जीस्टी के विचार का कड़ा विरोध किया था आपने उधारण लेका था सी एस्टी किंद्री बिक्री कर गा मैंने क्या बताया था कि जीस्टी से पहले जब अंतर राजी वैपार होगा तो केंद् मान या निर्यातक राज्यों को सीस्टी वाला पैसा नहीं मिलेगा तो यह एक प्रकार का क्या है उनका नुकसान हो सकता है और इसलिए क्या कहा गया कि जीस्टी की विचार के लिए कई राज्यों ने कड़ा विरोध किया था और इसलिए क्या बात की गई और हम क्या करेंग को मुआवजा नहीं दे सकेगा और थात जिस मुआवजे की बात की गई थी गैरंटी दी गई थी वो मुआवजा नहीं दे सकेगा केंदर इस बात पर विशेश बल दे रही है कि इस वर्ष कोविड-19 महमारी के कारण GST संग्रहन में तेजी से कमी आई है क्लियर है कितनी कमी आई है तो उस पर अगर हम बात करें इस वर्ष GST मुआवज़े के लिए अनुमान कितना था तो तीन लाक करोड रुपए की आवशक्ता है क्लियर है कमपंसेट करने के लिए मुआवजा देने के लिए जबकि उपकर या सेस के माध्यम से 65,000 करोड रुपए रहने का अनु तो इतना कमी है तो कैसे कर पाएगी मुआवजा तो इसी पर बात अब यह मुद्दा और आगे कैसे बड़ा तो उस पर भी हम बात करते हैं केंद्र सिफारिश क्या दी अर्थात 2,35,000 करोड रुपए कम पढ़ रहे हैं तो उसके लिए कुछ तो उपाय देगी केंद्र सरक कारने के आगा कि राज्यों को इस स्थिती में दो विकल्ब हैं और दोनों में बाजार से उधार लेने की अवशक्ता है तरक क्या है केंद्र का तरक है कि जी अस्टी के कारवान्वन में केवल 97,000 करोड रुपए के राज्यसों की कमी है जबकि 1.38,000 करोड रुपए का नु 97,000 करोड जो रुपए है इस रुपए का क्या होगा इसे जी अस्टी मुवजे में इसको फुल्फिल करना है अर्थात इतनी कमी है इतना सरकार मानती है कि इतना कमी है लेकिन बाकी जो 1.38,000 करोड रुपए है इसकी बात यह है कि ये कोविड अर्थात एक्ट ऑफ गौड क कारण नहीं आएगा क्लियर है तो अब यहाँ पर क्या समधान दिया गया राज्य सरकारों को राज्य सरकार या तो 97,000 करोड रुपए का उधार ले सकते हैं इसे अपने रिंड और मुल्धन और भविश में उपकर संग्रा से ब्याज के भुकतान को जोड़े बिना ऐसा कि एक्ट आफ गॉड को नहीं मानते तो पूरे की पूरे दो लाग पैतीस हजार करोड रुपए को उधार में आप ले आए और इस इस्तिती पर आपको ब्याज का बुकतान करना पड़ेगा वित्त मंत्राले ने तरक दिया है कि केंद्र द्वारा अधिक उधार लेने से ब्य पंजाब, पस्चिम, मंगाल, पुड़ुचेरी और दिल्ली जैसे पाँच राज्यों और केंद्र शाषित प्रदेशों ने इन प्रस्तावों पर अपनी चिंता वेक्त किये हैं क्यों उनका कहना है कि राज्यों की वित्ती इस्तिती गंभीर दवाव में हैं जिसके परिण स्वरुप वेतन भुक्तान में देरी होगी कर्मचारियों और महामारी के कारण लॉड़ॉण के बीच पूंजी गत वे में भी भारी कटवती हुई है अर्थाद जो पैसे थे जो पूंजी गत वे किये जाते संपत्ती निर्मान के लिए वो नहीं हो पा रहे हैं वो कहां जा रहे हैं तो वो स्वास्त सेवाओं या स्वास्त देख भाल के लिए खर्च किये जा रहे हैं चुकि देश के सभी राज्ये इस समय वाइरस से जूज रहे हैं इसलिए उन्हें स्वास्त देख भाल सेवाओं पर खर्च करने के लिए भी वित्त की आवशक्ता है और पैसा चाहिए ठीक है तो इस समय तो इस्थिती बहुत गंबीर है हमारे पास खुद पैसा नहीं है लॉ करनून के अधार पर हमें हग दिया गया है उसे ही आप पूर्णी कर पा रहे हैं और इनी परिस्तितियों के आलोग में कई राज्यों ने दोनों विकल्पों को खारिज कर दिया है और केंद्र से पुना विचार करने का आग्रा किया है तो यह चल रहा है वर्तमान का मुद् तो इस प्रकार से GST से संबंदित सारी जानकारी आप लोगों ने समझ ली अब GST से किसी भी प्रकार का प्रशना आएगा चाहे वर्तमान के मुद्दे हो चाहे स्टेटिक पोश्चन हो लाब हो कैसे लाया गया कारण क्या था उन सबका आप उत्तर लिख सकते हैं और इनी आधार पर इनी जानकारीयों के आधार पर आप निबंद भी लिख सकते हैं तो इस प्रकार से GST टॉपिक आपको समाप्त होता है अगले टॉपिक पर अगले वीडियों पर मिलेंगे धन्यवाद